Students, onlinetyari channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके लेटेस्ट वीडियो देखें सबसे पहले।
Hello students, welcome to onlinetyari. हाल ही में SSC Delhi police constable का all India test online तैयारी पे कंडक्ट कराया गया था। 18 से 20 नवंबर के बीच ये परीक्षा कराई गई थी। हमें बताते हुए बहुत खुशी है कि 26,000 प्लस स्टूडेंट्स ने इस परीक्षा में अपीयर किया और उन्होंने एग्जाम से पहले जाना कि उनका प्रिपरेशन लेवल क्या है। 26,000 से ज़्यादा बच्चे जो कि dilli police की तैयारी कर रहे हैं, उन्होंने इस टेस्ट को दिया। स्टूडेंट्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। स्क्रीन पे आप टॉपर्स की लिस्ट देख सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे सारे ही टॉपर्स 75 प्लस हैं, जिसमें से कि धीरज यादव ने बहुत ही अच्छा स्कोर किया है। इन्होंने 98.75 स्कोर करके इस एग्जाम को टॉप किया है। तो आइए बात करते हैं इस एग्जाम के पेपर लेवल की। जो एग्जाम का पेपर था एग्जैक्टली प्रीवियस ईयर पेपर पर डिपेंडेंट था, यानी कि जो भी क्वेश्चन आपका एग्जैक्ट एग्जाम पैटर्न है उसी पे बेस्ड थे। तीन सेक्शन में पेपर विभाजित था, रीजनिंग, जनरल अवेयरनेस और क्वांट। रीजनिंग के 35 क्वेश्चन थे, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन थे और क्वांट के 15 क्वेश्चन थे। जैसे कि बच्चे अपीयर हुए हैं, इससे हमने ये जाना कि जनरल अवेयरनेस का सेक्शन काफ़ी टफ था। बच्चों ने इसमें काफ़ी कम स्कोर किया है। थोड़ी बहुत परेशानी हुई है क्योंकि ज़्यादातर कंटेंट इसमें स्टैटिक था और वन लाइनर के फॉर्म में नहीं था, टू लाइनर फॉर्म था, यानी कि थोड़ी सी डीप अंडरस्टैंडिंग अगर आपकी जनरल अवेयरनेस की स्टैटिक पोर्शन की, तो ही आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। एक बात जो अच्छी देखी गई जनरल अवेयरनेस सेक्शन में कि बच्चों ने केसेस को अवॉइड करते हुए नेगेटिव स्कोरिंग कम की है। रीजनिंग सेक्शन और क्वांट सेक्शन मीडियम लेवल के थे, एग्जैक्टली कैलकुलेशन बेस्ड थे। अगर आपको एग्जैक्ट टॉपिक आता है तो आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। देखा गया है कि रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बच्चों का हमेशा फोर्टे रहा है, because ज़्यादातर बच्चे जो एसएससी में अपीयर हुए हैं वो प्रैक्टिस बेस्ड, यानी कि अपनी मेहनत पे ज़्यादा विश्वास करते हैं रीजनिंग क्वांट सेक्शन में। आइए बात करते हैं कि कैसे all india test जिन बच्चों ने भी दिया वो कैसे अपने स्कोर को देख के इम्प्रूव कर सकते हैं रियल एग्जामिनेशन के लिए। जिन बच्चों ने 80 से 100 के बीच में स्कोर किया है वो सिर्फ और सिर्फ अपने रिवीजन पे ध्यान दें। वो पूरी तरह तैयार है, time management wise, accuracy wise, subject matter wise. वो अभी के लिए सिर्फ प्रिपरेशन करें, मॉक टेस्ट दें, रिवीजन पे ध्यान दें और कुछ मत करें, कोई भी नया टॉपिक ना उठाएं, सिर्फ जो पढ़ रखा है उसको रिवाइज करें, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करें ताकि वो और अपने टाइम को कम कर पाए। यहाँ जो टाइम है उसका मतलब है कि जो भी वो एक क्वेश्चन को हर सेक्शन के करने में जो टाइम लगा रहे हैं उसको और ऑप्टिमाइज करने के लिए वो ये काम कर सकते हैं कि वो मॉक टेस्ट दें और इम्प्रूव करना शुरू करें सिर्फ टाइम के लिए। और जितना भी टॉपिक वो पढ़ चुके हैं वो सफिशिएंट है उनके एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए। सो सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पे ध्यान दें। जिन बच्चों में 60 से 80 के बीच में स्कोर किया है, जो उनका लैक है बेसिकली वो टाइम मैनेजमेंट में है। आप एक्यूरेसी के चक्कर में कहीं ना कहीं टाइम मैनेजमेंट पे ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। एक्यूरेट अटेम्प्ट आपको टाइम मैनेज करते हुए ही मैनेज करने पड़ेंगे ताकि आप एग्जाम में अच्छा स्कोर कर पाए। इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करके कंट्रोल कर सकते हैं।
अभी से आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना शुरू करें, हर मॉक टेस्ट दें, उसके बाद उसको एनालाइज करें कि आपने हर सेक्शन में कितने नंबर अटेम्प्ट किए हैं, कितना टाइम आपको हर क्वेश्चन में लगा। इस AIT के रिजल्ट पे जाके आप एनालिसिस में जाके देख सकते हैं कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कौन कौन से टॉपिक ऐसे थे जहाँ पे आप लैक किए हैं। कोई भी नया टॉपिक ना उठाएं क्योंकि आप प्रिपेयर्ड हैं, आपने 60 से 80 के बीच में स्कोर किया है। सिर्फ टाइम मैनेजमेंट पे ध्यान दें और कोशिश करें कि आप कम से कम टाइम में चीज़ों को इम्प्रूव करें, क्योंकि काफ़ी कम टाइम बचा है रियल एग्जामिनेशन में। पर क्वेश्चन टाइम को कम से कम करने की कोशिश करें, जो कि SSC Delhi police के केस में आपको 54 सेकंड मिला है हर एक क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए। आइए बात करते हैं जिन्होंने 40 से 60 के बीच में स्कोर किया है। आप भी अपने एनालिसिस पे जाके जाने कि कौन कौन से टॉपिक में आप लैक किए हैं, कहाँ कौन कौन से आपके वीक एरियाज हैं, उन टॉपिक को थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू करें। हमारे पिछले वीडियोज़ में डिस्कस किया गया था कि सब्जेक्ट सेक्शन वाइज कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है जो कि प्रीवियस ईयर में आए हैं, जिनकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। उन टॉपिक्स को उठाएं, उन पर पढ़ें, उनकी प्रैक्टिस करें और फिर फुल लेंथ मॉक टेस्ट के थ्रू जानें कि आप कितना अच्छा स्कोर कर पा रहे हैं। टाइम कम है, कोई बात नहीं, प्रैक्टिस करें, ज़्यादा प्रैक्टिस करें और चीज़ों को इम्प्रूव करें। ऐसा नहीं है कि ये आप कर नहीं पाएंगे, सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करके स्टडी करें, सिर्फ उन सेक्शनों पे ध्यान दें, उन सेक्शन के उन टॉपिक्स पे सिर्फ ध्यान दें जो कि इंपॉर्टेंट है। हमने अपने प्रीवियस वीडियो में इस चीज़ को डिस्कस कर रखा है। उन टॉपिक्स को पढ़ें, उनकी प्रैक्टिस करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं आप ओवरऑल स्कोर को 10 से 15% तक इंप्रूव कर सकते हैं। जिन्होंने 40 के बिलो स्कोर किया है वो हताश ना हो, आपके पास अभी मौका है, आप भी अपने एनालिसिस पे जाएं, चीज़ों को सुधार सकते हैं। वीक एरियाज़ के रिगार्डिंग स्टडी शुरू करें, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं सिर्फ उन पर ध्यान देते हुए पढ़ें, उनकी प्रैक्टिस करें। Overall full length mock test ज़्यादा से ज़्यादा दें। प्रैक्टिस ही इस समय आपके लिए वर्क कर सकती है। चीज़ों को इम्प्रूव करेंगे जितना जल्दी से जल्दी उतना ज़्यादा आपका स्कोर बढ़ेगा। अगर आपके पास कोई मॉक टेस्ट सीरीज़ है तो उसमें जाके प्रैक्टिस करें। आपको सेक्शनल और फुल लेंथ दोनों टाइप के मॉक टेस्ट की रिक्वायरमेंट है। अगर आपके पास नहीं है तो नीचे दिए गए लिंक पे जाके मॉक टेस्ट सीरीज़ को खरीदें। ये onlinetyari एक्सपर्ट द्वारा डिजाइंड है और एग्जैक्टली पैटर्न को मैचिंग है जो कि आप dilli police में एग्जाम में रियल एग्जामिनेशन में आपको मिलने वाला है। एग्जैक्टली उतना टाइमिंग है। एक बायोलॉजिकल फैक्टर होता है जो कि बहुत ही कंसिडर किया जाता है। बायोलॉजिकल फैक्टर मीन्स कि आपको एक माइंड में चलता रहता है कि इतने सेकंड बाकी हैं इस पेपर में, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं आपके को हैम्पर करती है और उस चीज़ को ओवरकम करना बहुत ज़रूरी है। तो आप मॉक टेस्ट ज़रूर से ज़रूर दें। मॉक टेस्ट आपके टोटल अटेम्प्ट को कहीं ना कहीं ज़रूर इंक्रीज करेगा। SSC Delhi police का फिर से एक all india test होने जा रहा है जो कि 2 से 4 दिसंबर को होने वाला है। अभी से अपनी प्रिपरेशन शुरू करें। एक बार फिर से आपको मौका मिलने वाला है कि आप रियल एग्जाम से पहले अपनी ओवरऑल प्रिपरेशन को जांच सकते हैं। बहुत सारे बच्चे उसमें भी अपीयर होंगे, आपको अपनी ऑल इंडिया रैंक मिलेगी, एग्जैक्ट स्कोर आपको पता चल सकता है। बिल्कुल ये टेस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आज ही जाके रजिस्टर करें और इसके लिए तैयारी अभी से शुरू करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को और जानने के लिए onlinetyari चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।